नमस्ते मित्रों, मैं आपका दोस्त और होस्ट आपके अपने YouTube channel Modi Zayka पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं DRY FRUIT OMELETTE, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। DRY FRUIT OMELETTE बनाने के लिए देखिए चार पीस जो है Egg लिए हैं, एक टमाटर को जो बारीक काट लिए हैं, लगभग जो है 50 ग्राम Paneer को भी बारीक काट लिए हैं, एक प्याज को भी बारीक काट लिए हैं, ड्राई फ्रूट लिए हैं जिसमें काजू, किशमिश, बादाम और पिस्ता है। इसके अलावा जो है धनिया के पत्ते लिए हैं गार्निश करने के लिए, एक सूखी लाल मिर्च लिए हैं, एक छोटा नींबू का टुकड़ा, छोटा सा गाजर का टुकड़ा को जो है सजाने के लिए, गार्निश करने के लिए, बीट का छोटा सा टुकड़ा, एक इंच अदरक को बारीक काट लिए हैं, चार से पांच लहसुन के कलियां को भी जो है बारीक काट लिए हैं और दो हरी मिर्च को काट लिए हैं और अमूल का Butter लिए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब चार पीस अंडे को जो है हम एक बॉल में जो है तोड़ लेते हैं। देखिए इस प्रकार से जो है ध्यान रखेंगे कि अंडे के छिलके के टुकड़े जो है उसमें नहीं जाए। इसी प्रकार बाकी बचे हुए अंडे को भी हमें बॉल में तोड़ लेना है। देखिए चारों पीस अंडे हमने तोड़ लिए हैं। अब अंडे के छिलके को जो निकाल लेंगे। देखिए हमारा बॉल जो है छोटा पड़ गया है, तो इसीलिए जो है बड़े बॉल को जो है इसको ट्रांसफ़र कर देंगे बड़े बॉल में और इसे जो है अच्छे से जो है मिक्स करना है, जिससे फ्लफी हमारा जो है ऑमलेट बन के तैयार हो। काफ़ी अच्छे से जो है मिक्स करना है इसे एक से दो मिनट तक। देखिए काफ़ी अच्छा जो है इसमें बबल्स बनना स्टार्ट हो गया। इसी प्रकार हमें जो है इसको काफ़ी अच्छे से जो है मिक्स करना है, फेंटना है इसे। एक प्याज को हमने बारीक काटा हुआ था, उसे जो है इसमें आधे प्याज को जो है इसमें मिक्स करेंगे और आधा प्याज हम बचा के रखेंगे ग्रेवी के लिए। हरी मिर्च को भी जो है ऐड करेंगे।
धनिया पत्ते को भी जो है इसमें ऐड करेंगे, जिससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। स्वाद के अनुसार जो है नमक को ऐड करेंगे और इन सभी को अच्छे से जो है मिक्स कर लेना है, ताकि नमक एक जगह नहीं हो, मिक्स हो जाए अच्छे से, नहीं तो नमक का एक जगह आने से टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। देखिए काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम जो है गैस के फ्लेम को ऑन कर देते हैं और ऑमलेट फ्राई पैन को जो है गर्म होने के लिए रख दिए हैं। अमूल Butter को जो है एक चम्मच जो है फ्राई पैन में जो है डालेंगे और इसे चारों साइड जो है फ्राई पैन में जो है इस तरह चारों साइड से जो है इसे घुमा देंगे, जिससे अच्छे से चारों साइड हमारा जो है Butter जो है फैल जाए। अगर आप Butter नहीं डालना चाहते हैं तो इसमें रिफाइन ऑयल भी जो है डाल सकते हैं, परंतु Butter में काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है ऑमलेट का। देखिए काफ़ी अच्छे से हमारा जो है फ्राई पैन में जो है Butter चारों साइड फैल चुका है और गर्म भी हो गया है। अब इसमें जो है ऑमलेट का जो बैटर है उसे डालेंगे, मिक्स करके डालना है धीरे धीरे, ताकि नमक वगैरह जो है एक जगह नहीं रहे। और ध्यान रखेंगे कि गैस के फ्लेम को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और इस प्रकार से जो है चारों साइड जो है अच्छे से जो है हमें पकाना है। लगभग एक से दो मिनट तक जो है अच्छे से पकाना है। अभी थोड़ा सा और टाइम लगेगा इसमें जो है आधा तीस सेकंड तक और इसे पकाएंगे अच्छे से। देखिए फ्राई पैन को जो है इस तरह हिला देने से जो है नीचे जो है ऑमलेट चिपकेगा नहीं। अब हम ऑमलेट के ऊपर चिकन मसाला को ऐड करेंगे, जिससे ऑमलेट में हमारा जो है काफ़ी अच्छा जो है टेस्ट आएगा। देखिए हमने चिकन मसाला को ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से जो है मिक्स कर देते हैं, जिससे चिकन मसाला जो है चारों साइड हमारे ऑमलेट पे जो है लग जाए। इस प्रकार से जो है हिला दे के देख रहे हैं कि नीचे हमारा ऑमलेट जो है चिपका नहीं हो। अब हम इसे पलट देते हैं ताकि दूसरे साइड भी अच्छे से जो है हमारा ऑमलेट जो है पक जाए, कहीं से कच्चापन का टेस्ट नहीं आए। देखिए काफ़ी फ्लफी हमारा ऑमलेट बन के तैयार हुआ है।
इस साइड भी हम जो है इस तरह दबा दबा के हल्का सा जो है इसे ऑमलेट को जो है पका लेंगे। ऑमलेट हमारा रेडी हो गया है। अब इसको जो है छोटे-छोटे टुकड़े में जो है काट लेंगे। आपको जिस साइज में भी जो है ऑमलेट को रखना है उस साइज में जो है इसको काट लेना है। देखिए हमने जो है आठ टुकड़े कर दिए हैं ऑमलेट के। ऑमलेट को हम जो है एक बॉल में जो है निकाल लेंगे, सर्विंग बॉल में। सारे पीस को हमें जो है बॉल में जो है शिफ्ट कर देना है। देखिए सभी पीस को हमने जो है शिफ्ट कर दिया है। बाकी बचे हुए पीस को भी जो है सर्विंग बॉल में जो है शिफ्ट कर देंगे। ऑमलेट रेडी हो गया है। अब ऑमलेट का ग्रेवी बनाने के लिए हमने गैस पे के ऊपर फ्राई पैन को जो है रख दिया है और इसमें एक चम्मच जो है Butter जो है ऐड करेंगे और Butter को जो है अच्छे से चारों साइड जो है हम मिक्स कर दिए हैं ताकि Butter हमारा अच्छे से फैल जाए। और इसमें एक साबुत जो है मिर्च को दो टुकड़े में करके इसके ऊपर डाल देना है। देखिए मिर्च भी हमारा जो है फ्राई हो गया है Butter में। अब इसके ऊपर बचे हुए आधे प्याज को जो है हमने बचा रखा था उसे भी ऐड करेंगे और प्याज को जो है अच्छे से जो है Butter में फ्राई करना है लगभग एक मिनट तक, जिससे हमारा प्याज जो है ब्राउन हो जाए। देखिए प्याज हमारा अच्छे से जो है ब्राउन हो गया है। इसमें जो है हम कटे हुए हरी मिर्च को जो है ऐड करेंगे और अदरक के टुकड़े, एक इंच अदरक के टुकड़े को भी जो है बारीक ऐड करेंगे। लहसुन के टुकड़े को भी जो है ऐड करेंगे और इसको भी अच्छे से जो है प्याज के साथ हमें फ्राई कर लेना है। लगभग एक मिनट लगेगा इसे फ्राई करने में।
हमारा प्याज देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है। एक टमाटर को भी जो है बारीक काट लिए थे, इसे भी जो है ऐड करेंगे और इसी के साथ जो है टमाटर को भी प्याज के साथ फ्राई करेंगे जब तक कि हमारा टमाटर जो है सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए हमारा टमाटर जो है गल गया है, अब जो है काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। इसमें जो है स्वाद अनुसार जो है नमक ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच जो है लाल मिर्च पाउडर भी ऐड करेंगे। धनिया पाउडर भी जो है आधा चम्मच ऐड करेंगे और आधा चम्मच जो है चिकन मसाला को भी ऐड करेंगे। इससे काफ़ी अच्छा जो है टेस्ट आएगा हमारे जो है ग्रेवी में। और इन सभी को जो है अच्छे से जो है हमें फ्राई कर लेना है, जिससे मसाला हमारा जो है अच्छे से फ्राई हो जाए। Paneer के टुकड़े हैं बारीक किए हुए, लगभग जो है 25 ग्राम Paneer है, इसे भी जो है ऐड करेंगे। Paneer का भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा हमारा जो है DRY FRUIT OMELETTE में। इसको भी हम इसके साथ जो है मसाले के साथ जो है फ्राई कर लेना है। अगर आप Paneer नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं। एक मिनट तक जो है इसे भी फ्राई कर लेंगे। घर का ताज़ा मक्खन है, इसे भी एक चम्मच ऐड करेंगे। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो जो है छोड़ सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। इससे काफ़ी अच्छा जो है टेस्ट आता है। मसाले के साथ इसे भी काफ़ी अच्छे से जो है मिक्स कर लेंगे। ग्रेवी में जो है अपने अनुसार जो है पानी ऐड करेंगे। जितना आपको पानी डालना हो अपने अनुसार जो है आप पानी डाल के इसे जो है अच्छे से जो है मिक्स करेंगे और एक मिनट तक इसे अच्छे से पकाएंगे। देखिए हमारा ग्रेवी जो है रेडी हो गया है। अब इसे ऑमलेट के ऊपर जो है धीरे-धीरे करके चारों साइड जो है डालेंगे। काफ़ी अच्छा जो है ग्रेवी रेडी हुआ है हमारा।
धीरे धीरे करके चारों साइड जो है ग्रेवी को ऐड करेंगे ऑमलेट के ऊपर। काफ़ी अच्छा खुशबू आ रहा है हमारा जो है। ग्रेवी के ऊपर जो है मोजरेला Cheese को जो है इस प्रकार से ऐड करेंगे। काफ़ी अच्छा जो है इसका टेस्ट आता है और दिखने में भी काफ़ी खूबसूरत रहता है। हमें रेस्टोरेंट का फीलिंग आ, फीलिंग आएगा। आप अपने अनुसार जो है जितना भी चीज़ को ऐड करना चाहते हैं ऐड कर सकते हैं। अब इसके ऊपर जो है हम ड्राई फ्रूट से जो है इसको और भी जो है अच्छे से जो है सजाएंगे, क्योंकि जब तक ड्राई फ्रूट नहीं डालेंगे तब तक हमारा जो है DRY FRUIT OMELETTE ready नहीं होगा। इसके ऊपर काजू, किशमिश, पिस्ता, जो भी ड्राई फ्रूट आप डालना चाहें उसको जो है ऐड करेंगे। देखिए हमने काफ़ी सारा ड्राई फ्रूट को जो है डाल दिया है। अब इसके ऊपर जो है चारों साइड जो है लंबा लंबा इस प्रकार से स्लाइस काट के, जो बीट के स्लाइस काट करके जो है ऐड करेंगे, जिससे जो है हमारे ऑमलेट का जो है खूबसूरती और बढ़ जाएगा। गाजर के भी टुकड़े को भी जो देखिए हम जो है बारीक बारीक काट लिए हैं, इसे भी थोड़ा ऐड करेंगे, जिससे इसके ऊपर जो है कलरफुल जो है दिखेगा। धनिया के पत्ते से भी जो अच्छे से गार्निश कर देंगे, जिससे एक अच्छा कलर कॉम्बिनेशन तैयार होगा, जो दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा और खाने में भी टेस्टी लगेगा। देखिए Paneer भी जो है हमने काट रखा है स्लाइस के रूप में, इससे भी गार्निश करेंगे, जो और भी खूबसूरत बनाएगा हमारा जो है DRY FRUIT OMELETTE को। दोस्तों मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल के भी आइकन को दबा दें। अगर आपको इसी प्रकार कोई और डिश का वीडियो भी चाहिए, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद नहीं आए तो भी हमें आप जो है अपने कमेंट के द्वारा जो है बता सकते हैं कि किस प्रकार का वीडियो आपको चाहिए। धन्यवाद।